साथियों, एक बार पुनः स्वागत है आपका हमारे YouTube channel पर। तो साथियों, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे NCERT solution कक्षा 7 विषय विज्ञान चैप्टर संख्या 15 प्रकाश। साथियों, चैप्टर के अंदर जो अभ्यास प्रश्न पूछे गए हैं उनका आज के इस वीडियो में हम सॉल्यूशन करने वाले हैं। तो साथियों, वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा। चलिए शुरू करते हैं। पहला प्रश्न है, रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए। तो रिक्त स्थानों की पूर्ति के पश्चात जो आंसर बने हैं वो इस प्रकार होंगे। पहला है, जिस प्रतिबिंब को पर्दे पर न प्राप्त किया जा सके वह होता है आभासी प्रतिबिंब कहलाता है। अगला है, यदि प्रतिबिंब सदैव आभासी तथा साइज में छोटा हो तो वह यह किसी उत्तल दर्पण द्वारा बना होगा। तो रिक्त स्थान में दर्पण आएगा। यदि प्रतिबिंब सदैव बिंब के साइज का बने तो यह दर्पण समतल होगा। जिस प्रतिबिंब को पर्दे पर प्राप्त किया जा सके वह वास्तविक प्रतिबिंब कहलाता है। और अगला है, अवतल लेंस द्वारा बनाया गया प्रतिबिंब पर्दे पर प्राप्त नहीं किया जा सकता। तो हमने रेड मार्क कर दिया है रिक्त स्थानों की पूर्ति के लिए। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित वक्तव्य सत्य है या असत्य लिखिए। तो पहला है, हम उत्तल दर्पण में आवर्धित तथा सीधा प्रतिबिंब प्राप्त कर सकते हैं, यह कथन असत्य है। अवतल लेंस सदैव आभासी प्रतिबिंब बनाता है, यह कथन सत्य है। अगला है, अवतल दर्पण से हम वास्तविक, आवर्धित तथा उल्टा प्रतिबिंब प्राप्त कर सकते हैं, यह कथन सत्य है। वास्तविक प्रतिबिंब को पर्दे पर प्राप्त नहीं किया जा सकता, यह कथन असत्य है। अवतल दर्पण सदैव वास्तविक प्रतिबिंब बनाता है, यह कथन असत्य है। अगला प्रश्न है, कॉलम ए में दिए गए शब्दों का मिलान कॉलम बी के एक या अधिक कथनों से मिलान कीजिए। तो मिलान करने के पश्चात इस प्रकार आंसर लिखेंगे। पहला है, समतल दर्पण प्रतिबिंब सीधा तथा बिंब के साइज का प्रतिबिंब बनता है। उत्तल दर्पण अधिक क्षेत्र के दृश्य का प्रतिबिंब बना सकता है। उत्तल लेंस आवर्धक लेंस की भांति उपयोग होता है। अवतल दर्पण दंत चिकित्सक दांतों का आवर्तित प्रतिबिंब देखने के लिए इसका उपयोग करते हैं। और अवतल लेंस सीधा तथा बिंब के साइज से छोटा प्रतिबिंब बनाता है। अगला प्रश्न है, समतल दर्पण द्वारा बने प्रतिबिंब के अभिलक्षण लिखिए। तो आंसर लिखेंगे साथियों, समतल दर्पण सीधा प्रतिबिंब बनाता है, यह एक आभासी प्रतिबिंब बनाता है। प्रतिबिंब का आकार बिंब या वस्तु के आकार के समान होता है। प्रतिबिंब दर्पण के पीछे उतनी ही दूरी पर बनता है जितनी दूरी पर वस्तु दर्पण के सामने रखी होती है। प्रतिबिंब पार्श्व परिवर्तन प्रदर्शित करता है, अर्थात वस्तु का दायां भाग प्रतिबिंब में बाईं ओर तथा वस्तु का बायां भाग दाईं ओर दिखाई देता है। अगला क्वेश्चन है, अंग्रेजी वर्णमाला या अन्य कोई भाषा जिनका आपको ज्ञान है कि वर्णमाला के उन अक्षरों का पता लगाइए जिनके समतल दर्पण में बने प्रतिबिंब बिल्कुल अक्षरों के जैसे दिखाई देते हैं, इसके परिणामों की विवेचना कीजिए। तो आंसर में होगा A, H, I, M, O, T, U, V तथा W। इनको प्रतिबिंब में देखने पर भी ये उल्टा और सीधा एक जैसे ही दिखाई देते हैं।
अगला है, आभासी प्रतिबिंब क्या होता है? कोई ऐसी स्थिति बनाइए जहां आभासी प्रतिबिंब बनता हो। आंसर लिखेंगे, आभासी प्रतिबिंब जिस प्रतिबिंब को पर्दे पर प्राप्त न किया जा सके वह आभासी प्रतिबिंब कहलाता है। समतल दर्पण से बना प्रतिबिंब आभासी होता है, जैसे जब बिंब को उत्तल दर्पण तथा अवतल लेंस के सामने रखी हो तो आभासी प्रतिबिंब बनता है। अगला प्रश्न है, उत्तल तथा अवतल लेंस में दो अंतर लिखिए। तो आंसर लिखेंगे, वे लेंस जो किनारों की अपेक्षा बीच से मोटे प्रतीत होते हैं उत्तल लेंस कहलाते हैं, जबकि किनारों की ओर अपेक्षा बीच में पतले होते हैं अवतल लेंस कहलाते हैं। उत्तल लेंस वास्तविक और आभासी दोनों प्रकार के प्रतिबिंब बनाता है, जबकि अवतल लेंस सदैव सीधा प्रतिबिंब बनाता है, आभासी प्रतिबिंब बनाता है। अगला प्रश्न है, अवतल तथा उत्तल दर्पणों का एक एक उपयोग लिखिए। तो आंसर में लिखेंगे, अवतल दर्पण का उपयोग दंत चिकित्सक दांत में रिक्तक को देखने के लिए करते हैं। उत्तल दर्पण का उपयोग वाहनों में पीछे से आने वाले वाहनों को देखने के लिए किया जाता है। अगला क्वेश्चन है प्रश्न संख्या 9, किस प्रकार का प्रतिबिंब वास्तविक प्रतिबिंब बना सकता है? तो आंसर लिखेंगे, अवतल दर्पण वास्तविक प्रतिबिंब बना सकता है। अगला क्वेश्चन है, किस प्रकार का लेंस सदैव आभासी प्रतिबिंब बनाता है? तो अवतल लेंस सदैव आभासी प्रतिबिंब बनाता है। अगला प्रश्न है, बिंब से बड़े साइज का आभासी प्रतिबिंब बनाया जा सकता है। सही आंसर होगा यहाँ पर अवतल दर्पण द्वारा। अगला क्वेश्चन है, डेविड अपने प्रतिबिंब को समतल दर्पण में देख रहा है। दर्पण तथा उसके प्रतिबिंब के बीच की दूरी 4 मीटर है। यदि वह दर्पण और 1 मीटर चलता है तो डेविड तथा उसके प्रतिबिंब के बीच की दूरी होगी। सही आंसर होगा 6 मीटर होगी। अगला प्रश्न है, एक कार का पश्च दृश्य दर्पण समतल दर्पण है। ड्राइवर अपनी कार इस 2 मीटर प्रति सेकंड की चाल से बैक करते समय पश्च दृश्य दर्पण में अपनी कार के पीछे खड़े पार्क किसी ट्रक का प्रतिबिंब देखता है। ड्राइवर को ट्रक का प्रतिबिंब जिस चाल से अपनी ओर आता प्रतीत होगा वह होगा 4 मिनट प्रति सेकंड। सही आंसर होगा। तो साथियों इस प्रकार ये चैप्टर यहाँ पर कंप्लीट होता है। साथियों यदि आपको इसका PDF download करना है तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में वेबसाइट exammodelpaper.in का लिंक दिया गया है, आप वहां पर जाकर के इस PDF को ईजिली डाउनलोड कर सकते हैं। साथियों वीडियो अच्छा लगे तो लाइक और शेयर कीजिएगा। चैनल पर पहली बार हो तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। मिलते हैं एक अन्य वीडियो में अन्य चैप्टर के सॉल्यूशन के साथ। Thank you.